मूवी के स्टार्ट होते ही हम देखते हैं कि रास्ते पर कुछ लोग गाड़ी लेकर वहां से जा रही लड़की को किडनैप कर लेते हैं। उस लड़की का नाम लिसा होता है। वो लोग उसे एक सुनसान जगह पर ले जाकर जानवरों की तरह बांध देते हैं। दरअसल वो लोग कुछ एक्सपेरिमेंट करना चाहते हैं, जिसमें वो लोग ये जानना चाहते हैं कि अगर किसी इंसान को डॉग की तरह बांध दिया जाए तो उसका बिहेवियर कैसा होता है। अब लिसा कुछ भी समझ नहीं पा रही थी कि उसके साथ क्या हो रहा है और उसे इस तरह क्यों बांधा गया है। वो अपने आप को छुड़ाने की पूरी कोशिश करती है और मदद के लिए पुकारती है, लेकिन उसकी मदद करने वाला वहाँ कोई भी नहीं था। कुछ देर बाद वहाँ एक डॉक्टर आती है और डॉग का खाना वहाँ पर रख देती है। ये देख लिसा उसे कुछ कहना चाहती है, पर उससे पहले वो डॉक्टर बिना कुछ बोले लिसा से एक डॉग जैसा व्यवहार करने लगती है, जैसे कि लिसा कोई जानवर हो, और फिर वो वहाँ से चली जाती है। फिर वो लोग कैमरा से लिसा के बिहेवियर पर नज़र रखते हैं। अगले दिन वो लोग फिर से वही डॉग वाला खाना लेके आते हैं, लेकिन लिसा ने पिछले दिन वाला खाना नहीं खाया होता है। ये देखकर वो आदमी जो खाना लाया होता है वो खाने को वापस ले जाता है। लिसा उसे अपनी मदद करने के लिए कहती है, लेकिन वहाँ पर ऐसा कोई नहीं था जो उसकी मदद कर सके। वो बहुत डिस्टर्ब हो जाती है। फिर लिसा को जब भूख लगती है तो वो बेचारी वही खाने को ढूंढने लगती है, लेकिन वो डॉक्टर खाने की प्लेट को उससे थोड़ी दूर रख देती है। लिसा उस प्लेट तक पहुंचने की पूरी कोशिश करती है, पर वो ऐसा नहीं कर पाती और उस डॉक्टर से खाने की प्लेट को पास लाने को कहती है, पर वो डॉक्टर सिर्फ लिसा के बर्ताव को ही नोट कर रही होती है। फिर वो चली जाती है। कुछ देर बाद लिसा अपने पैर की उंगलियों की मदद से उस प्लेट को अपने पास लाने में कामयाब हो जाती है और वो खाना खाने लगती है, क्योंकि अब उससे भूख बर्दाश्त नहीं हो पा रही थी। उसी वक्त उसे एक आदमी की आवाज़ सुनाई देती है जो उसी की तरह वहाँ बंधा हुआ था और मदद के लिए पुकार रहा था। तभी वहाँ पर लाइट्स ऑफ हो जाती है। फिर लिसा बचा हुआ खाना फेंक देती है और प्लेट को दीवार से मारने लगती है और मदद के लिए फिर से पुकारने लगती है। तभी उसे चक्कर सा आने लगता है, क्योंकि उन लोगों ने खाने में कुछ मिलाया था। फिर वो बेहोश हो जाती है। अगले दिन उसे एक डॉग की तरह नहलाया जाता है। लिसा अचानक नींद से उठ जाती है और वहां पर एक आदमी को अपने सामने पाती है। फिर वो लोग उसे फिर से वहीं बांध देते हैं। फिर अगले दिन वो लोग लिसा को बाहर लाते हैं और उसको लाउड स्पीकर की मदद से डॉग की तरह चलने को कहते हैं। लिसा को लगता है कि वो यहाँ से भाग सकती है, लेकिन तभी उसके गले में बंधे हुए पट्टे में रेड लाइट होने लगती है, जिससे उसे सांस लेने में दिक्कत होने लगती है और वो बेहोश हो जाती है। जब उसे होश आता है तो वो अपने आप को वहीं पाती है जहां पहले उसे बांधा था। उसे फिर से एक आदमी की आवाज़ सुनाई देती है जिसको वहां पर बांधा हुआ था। उसका नाम एडम होता है। उन लोगों ने उसे भी लिसा की तरह किडनैप किया होता है। वो दोनों एक दूसरे से काफी दूर बंधे हुए थे। लिसा एडम को देखकर थोड़ी खुश हो जाती है, क्योंकि उसे वहां बहुत अकेलापन लग रहा था। तभी वहां पर वही डॉग वाला खाना आ जाता है। एडम लिसा से कहता है कि वो खाना नहीं खाना, क्योंकि वो लोग खाने में कुछ मिलाते हैं जिससे हमें चक्कर आने लगते हैं और फिर हम बेहोश हो जाते हैं। लिसा उसे समझाती है कि अगर जिंदा रहना है तो ये खाना तो खाना ही पड़ेगा। फिर वो आदमी जो खाना लाता है वो वहां पर फिर से आ जाता है और एडम को खाने के लिए कहता है। एडम मना करता है तो वो उन दोनों को इलेक्ट्रिक शॉक देकर बेहोश कर देता है। जब उन्हें होश आता है तो वो दोनों एक दूसरे से थोड़े नज़दीक होते हैं। अब लिसा एडम से पूछती है कि तुम्हारी फैमिली में कौन है, तो एडम उसे बताता है कि हम तीन भाई हैं और वो सबसे छोटा है। फिर लिसा भी अपने छोटे भाई के बारे में बताने लगती है। तभी वहां पर फिर से खाना आ जाता है, लिसा खाना खाने लगती है और एडम को भी खाने के लिए कहती है। फिर एडम भी खाने लगता है। फिर वो दोनों बेहोश हो जाते हैं। लिसा अपने सपने में एडम को देखती है जहां वो दोनों एक दूसरे से प्यार कर रहे होते हैं। होश में आने के बाद वो दोनों फिर से बातें करने लगते हैं। एडम लिसा से कहता है कि वो यहाँ से भागना चाहता है। तब लिसा उसे बताती है कि जब तक ये पट्टा उनके गले में बंधा है तब तक वो दोनों यहाँ से भाग नहीं सकते। बाहर से वो आदमी उन दोनों को बातें करने से मना करता है। ये देख एडम डर के पीछे चला जाता है। फिर वो आदमी उन दोनों को गले के पट्टे की मदद से बेहोश कर देता है। इसके बाद फिर से जब वो डॉक्टर लड़की उनके लिए खाना लेके आती है तब एडम उसे खींचकर उस पर हमला करके उसे बेहोश कर देता है। वो उसकी जेब से चाबी निकालकर लिसा को खोलता है। लिसा उसे कहती है कि वो लोग हमें देख रहे हैं, इसीलिए हम यहाँ से नहीं भाग सकते। लेकिन एडम वहाँ से भागना चाहता था। तभी अचानक लिसा पीछे से एडम के सर पर वार कर देती है और उसे बेहोश कर देती है। अब यहाँ पर हमें लगता है कि लिसा ने ऐसा क्यों किया। दरअसल लिसा भी एक डॉक्टर है और वो भी इस एक्सपेरिमेंट का एक हिस्सा है। वो कैमरा में देखकर उन दोनों डॉक्टर से बातें करती है। उन दोनों डॉक्टर का नाम जॉर्ज और एरिका होता है। फिर लिसा उन दोनों डॉक्टर से कहती है कि हमें इस एक्सपेरिमेंट में शौक और खाने में नशा नहीं देना चाहिए। वो ऐसा इसलिए कहती है क्योंकि वो खुद एक्सपेरिमेंट करना चाहती थी, क्योंकि अब वो एडम को पसंद करने लगी थी। लेकिन एरिका लिसा की बात से सहमत नहीं थी और वो उसे एक्सपेरिमेंट छोड़ने को कहती है। वहाँ उनके कंप्यूटर स्क्रीन पे और लोग भी थे जिनके साथ वो एक्सपेरिमेंट हो रहा था। तभी वहाँ डॉक्टर फिशर का फोन आ जाता है जो इस पूरे एक्सपेरिमेंट को चला रही होती है। वो जॉर्ज को कैमरा ऑन करने के लिए कहती है जो लिसा ने ऑफ कर दिया था। फिर वो दोनों लिसा को उसी जगह ले जाने लगते हैं जहां पहले वो बंधी हुई थी। लिसा को शक था कि वो लोग फिर से खाने में नशा मिलाएंगे, पर एरिका उसे समझाती है कि वो उनके साथ ऐसा नहीं करेंगे क्योंकि यहाँ सब लोग एक परिवार की तरह है। फिर वो लिसा को उसी जगह बांध देती है। जब एडम को होश आता है तो वो लिसा को बताता है कि वो यहाँ से भागा था, लेकिन लिसा उसे कहती है कि खाने में नशा होने की वजह से तुम्हें ऐसा भ्रम हुआ होगा। अगले दिन वो लोग उन दोनों को बाहर लाते हैं और चलने के लिए बोलते हैं। चलते चलते वो दोनों आपस में बातें करने लगते हैं और एक दूसरे के बारे में जानने लगते हैं और साथ साथ एक दूसरे को पसंद भी करने लगते हैं। तभी एडम लिसा से कहता है कि अगर हम इस जाली से कुछ दूर भाग जाए तो इस पट्टे का सिग्नल उन्हें नहीं मिलेगा और फिर हम आसानी से यहाँ से निकल सकते हैं। लिसा उसकी बातों से एग्री हो जाती है। फिर वो दोनों भागने लगते हैं, लेकिन उस पट्टे का सिग्नल आने की वजह से कुछ ही देर में वो दोनों बेहोश हो जाते हैं। इसके बाद जॉर्ज एडम को पनिशमेंट देने के लिए इंजेक्शन लगाता है, जिससे एडम को जॉर्ज एक शैतान की तरह दिखने लगता है और वो काफ़ी ज़्यादा डर जाता है। फिर जॉर्ज लिसा को भी इंजेक्शन लगाता है, जिससे लिसा को सपने में एडम दिखाई देता है। अब एरिका स्क्रीन पर देखती है तो उसे पता चलता है कि ईस्ट की तरफ वाला कैमरा ऑफ है, इसलिए वो जॉर्ज से इस बारे में पूछती है तो वो बताता है कि वहाँ के कैमरे में कुछ गड़बड़ है, वो लंच के बाद उसे ठीक कर देगा। पर एरिका को थोड़ा शक होता है, इसलिए वो कुछ लोगों को अपने साथ लेकर ईस्ट की तरफ चेक करने के लिए जाती है और वहां पर वो एडम और लिसा को पाती है। लिसा होश में आकर उस आदमी को देखकर बहुत ज़्यादा घबरा जाती है क्योंकि उस इंजेक्शन का असर अभी भी है। एरिका उन दोनों को फिर से उन्हें उनकी पहली वाली जगह पर बांध देती है। एरिका को जॉर्ज पर शक होने लगता है। लंच के बाद जब जॉर्ज स्क्रीन पर उन दोनों को देखता है तो वो हैरान हो जाता है। एरिका ये सारी बातें डॉक्टर फिशर को बता देती है। फिर डॉक्टर फिशर वहां पर आकर जॉर्ज को उन दोनों को ड्रग देने के लिए मना करती है और साथ में उसको जेल में डालने की धमकी भी देती है। फिर डॉक्टर फिशर लिसा को वहां से बाहर लाने को कहती है।
और एक इंजेक्शन लगाकर उसे होश में लाती है। वो उसे ड्रग वाले एक्सपेरिमेंट के बारे में पूछती है। लिसा उसे बताती है कि ये सारे नियम मेरे ही है और ये नियम इसलिए बनाए ताकि वो इंसान को जानवर जैसा बना सके। डॉक्टर फिशर उसे ये बेहुदा एक्सपेरिमेंट बंद करने को कहती है, लेकिन लिसा उसकी बात नहीं सुनती और उस पर हमला करके उसका गला दबाने लगती है और फिर उसे एक फ्रिज में लॉक कर देती है। उधर एरिका और जॉर्ज आपस में बहस कर रहे होते हैं। एरिका जॉर्ज से कहती है कि हम उन्हें बेहोश कर सकते हैं पर ड्रग नहीं दे सकते। अब स्क्रीन पर लिसा को देखकर वो दोनों उसे बाहर ले आते हैं। लिसा उन दोनों से झूठ बोलती है कि डॉक्टर फिशर ने उसे इस एक्सपेरिमेंट करने के लिए परमिशन दे दी है। फिर एरिका लिसा को वापस वहीं ले जाकर फिर से बांध देती है। लिसा एडम से कहती है कि हम आज रात ही यहाँ से भाग जाएंगे। कुछ देर बाद जॉर्ज लिसा को डॉक्टर फिशर का कुछ सामान रखते हुए देख लेता है और वो सब समझ जाता है। वो ये भी मालूम कर लेता है कि उसने डॉक्टर को किस जगह पर रखा है। फिर वो उसी जगह पर जाकर डॉक्टर फिशर का टैबलेट ले लेता है जिससे वो वहां का सारा कंट्रोल चलाती है। एरिका ये सब करते हुए जॉर्ज को देख लेती है और समझ जाती है कि वो कुछ ना कुछ गड़बड़ करने वाला है। फिर जॉर्ज डॉक्टर फिशर को फ्रिज में देख लेता है। ठंड की वजह से उसकी हालत बहुत ही खराब हो गई थी, फिर भी जॉर्ज उसकी मदद नहीं करता, बल्कि वो तो उसे मार डालता है। अब एरिका जॉर्ज का पीछा करना चाहती है क्योंकि उसे मालूम है कि जॉर्ज कुछ बुरा करने वाला है। फिर एडम और लिसा बातें कर रहे होते हैं, तभी लाइट्स ऑफ हो जाती है। एरिका ही लाइट्स को ऑफ कर देती है। वो जॉर्ज का पीछा करते हुए उस जगह पहुंचती है जहां उसे डॉक्टर फिशर की लाश मिलती है। ये देखकर वो डर के मारे चिल्लाती है। ये आवाज़ एडम और लिसा भी सुन लेते हैं। तभी जॉर्ज एरिका का मुंह दबाकर उसे चुप करवाता है और उसे कहता है कि ये सब कुछ लिसा का किया धराया है। अब एरिका पुलिस को फोन करने जाती है, तभी जॉर्ज उसे इंजेक्शन लगाकर उसे बेहोश कर देता है। उस तरफ लिसा के पास चाबी होती है, वो खुद को और एडम को खोल देती है। ये सब देखकर एडम शॉक्ड हो जाता है। वो उसे पूछता है कि ये सब कुछ तुमने कैसे किया, पर लिसा उसे चुप रहने को कहती है। फिर जॉर्ज उन दोनों को भागता हुआ देख लेता है और टैबलेट और गले के पट्टे की वजह से उन दोनों को बेहोश कर देता है। फिर वो एडम को ले जाकर एरिका के सामने बांध देता है। होश में आते ही एडम उसे लिसा के बारे में पूछता है। एरिका उसे कहती है कि वो नहीं जानती। साथ में वो बताती है कि हम इंसानों पर जानवरों जैसा एक्सपेरिमेंट करते हैं और लिसा भी हमारे साथ ही है। लिसा तुम्हें पसंद करती है इसलिए उसने तुम्हें चुना। पर एडम को उसकी बातों पर यकीन नहीं होता। तब एरिका उसे उस दिन की याद दिलाती है जब वो उसको खाना देने आती है और एडम उस पर हमला कर देता है। इसके बाद किसी और ने नहीं, लिसा ने ही उसे बेहोश किया था। ये सब कुछ सुनकर एडम लिसा से नफरत करने लगता है। उस तरफ जॉर्ज ये सब कुछ स्क्रीन पर देख रहा होता है। लिसा एडम से मिलना चाहती थी। फिर जॉर्ज उसे उसके सारे बॉयफ्रेंड से मिलाता है जो सभी बंधे हुए होते हैं। लिसा ने सबको बदला लेने के लिए वहां पर रखा था। अब यहाँ पर हमें पता चलता है कि जॉर्ज भी लिसा को पसंद करता है और ये सब उसने लिसा के लिए ही किया था, पर लिसा जॉर्ज को नहीं एडम को पसंद करती है। जॉर्ज उसे समझाता है कि एडम उसके लिए सही नहीं है। फिर वो लिसा को डॉक्टर फिशर की डेड बॉडी दिखाता है और कहता है कि मैंने ये सब कुछ तुम्हारे लिए किया। फिर वो लिसा को एरिका और एडम के पास ले जाता है। वो लिसा से कहता है कि तुम इन दोनों में से किसको मारना पसंद करोगी, क्योंकि अब एडम भी सच्चाई जानने के बाद लिसा को पसंद नहीं करता और एरिका ने उसको धोखा दिया है।
एरिका ऐसा करने से उसे मना करती है, लेकिन लिसा उसे गुस्से में कहती है कि तुमने मेरे साथ ऐसा क्यों किया। फिर वो टैबलेट में एरिका वाला बटन दबा देती है, लेकिन जॉर्ज ने बटन चेंज कर दिए थे, इसीलिए एडम के पट्टे में लगी लाइट ऑन हो जाती है। अब लिसा जॉर्ज से ये सब कुछ बंद करने के लिए कहती है और साथ में कहती है कि वो उसे सब कुछ देगी, पर जॉर्ज मना करता है और कहता है कि अब वो उसे कुछ भी नहीं दे सकती, क्योंकि जॉर्ज जब लिसा को ड्रग देता था तब वो उसके साथ इंटीमेट होता था और लिसा को नशे की वजह से लगता था कि वो एडम के साथ है और ये सब एक सपना है। इसके बाद जॉर्ज एडम के साथ साथ वहां बंधे हुए सारे लोगों को मार डालता है। फिर लिसा ये सब देखकर खुद को मारने के लिए अपना बटन दबा देती है और टैबलेट को तोड़ देती है, लेकिन जॉर्ज जल्दी से वो पट्टा उसके गले से उतार देता है और उसे बचाने के लिए अपने मुंह से उसे सांसें देने लगता है। तभी लिसा उसके होठों पे काट लेती है और एरिका के साथ वहां से भाग जाती है। वो भागते हुए एक कमरे तक आती है जहां बहुत सारे लोग मरे पड़े हुए थे, जिसको जॉर्ज ने ही मारा होता है। अब जॉर्ज उन्हें मारने के लिए उनके पीछे आता है और लिसा को शॉक देता है, पर लिसा उसे पैर से किक मारकर वहां से भाग निकलती है और एक कमरे में जाकर खुद को लॉक कर देती है। लेकिन जॉर्ज वहां भी पहुंच जाता है और उसका गला दबाकर उसे मारने की कोशिश करता है। एरिका भी वहीं छुपी हुई होती है। वो रॉड से जॉर्ज के सर पर वार करके उसे बेहोश कर देती है। फिर लिसा और एरिका जॉर्ज के गले में वही पट्टा बांध देती है और उसे खत्म कर देती है। फिर अचानक लिसा एरिका के सर पर रॉड से वार कर देती है, क्योंकि उसे अपना बदला लेना होता है। फिर वो अपना चेहरा एरिका जैसा ही बना लेती है, क्योंकि बाहर एरिका को कोई नहीं पहचानता। फिर वो पूरी जगह को जला देती है। मूवी का यहाँ अंत होता है। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। मैं मिलूंगा नई कहानी के साथ, तब तक के लिए take care, good bye and thank you.